वाहि गुट जी का खालसा वाहि गुट जी की फते पंजाबी ओडी बुक सुन रहे सारे सरूते नूं मेरे मनिंदर कौर वलूं प्यार परी साथ श्रीव काथ हून तक असी इस किताब दे अठती पनने पढ़ चुके हां हून शुरू काथ दे हां दुज्जा पाग शहिदी पाई तारा सिंग जी नुशेरा जीरा लहौर विच कुछ सिख वाहि काथ दे सं उत्थोदा चौदरी साहे ब्राए सिखांदे खेत विच कोडियां छड़ छड़दा सी सिखांदे कई वार बींती कार्ण उत्ते वी चौदरी ने कोई परवाना किती सगो एक दिन खिज के कैन लग तो हड़े सिरांदे वालांदे रसे वाट के कोडियां बज़ण गियां उनना चिर खुलियां ही फेर्ण गियां ए बोली सुनके सिखांदे तन मन अग लग उठी उना पुसे पिंड जिला अमरिसर दे सरदार अमर सिंग ते बगैल सिंग ते लोनु साध के चौदरी दियां कोडियां बाहर चादियां फड़ा दतियां पुसे सरदारा ने कोडियां सरदार लखमीर सिंग पिंड करे आड़ा जिला लहौर नू ले आदतियां ते उने मालवे विच सरदार आला सिंग महराजा पटे आड़ा दा वड़ा प्रा कोड वेच के पैसे पाईतारा सिंग जी दे लंगर विच आपाई पाई तारा सिंग, पिंडवा, जिला लहौर, उदो परगणा पट्टी, ते पाकस्तान बन पिछो अम्रिसर, दा बुटर गोत दा जट सी ओ बड़ा सिद्की सिख सी, ते पांथ विच संत कैके पूज्या जान्दा सी ओ तेग तारी संत सी, जो सिमरन दे नाल किर्तवी कारदाते सदा गुरू का लंगर चलोंदा सी हर वेले ओदे कोड कुछ सिंग टिके रहें दे सन, जिड़े पुस दे पगोडे हो जान्दे, ओ उसकोड आटिक दे पाई तारा सिंग जी बंदा सिंग दे युद्धा विच्वी शामल रहे हन्द साहिब रायन ने कोडियां दी सू कड लई, ओ आदमी लैके बगेल सिंग अमर सिंग नू फडम गया ता ओ नास के पाई तारा सिंग जी डे डेरे आ गई, मगरे साहिब राय वी डेरे आ पुझा ओ अपने सुबा अनुसार पाई तारा सिंग जी नू वी, उमे तम कौन लगगा चोधरी ने पाई साहिब जी तो चोर मंगे ता ओना अगों उत्तर दता कि चोर ओ है जो लोकांदे खेट चारदा है ना कि ओ जो अपनी कीर्थ करके खांदे हन चोधरी नू बड़ी तमक लगी, उन्हें गुसे विच आके कह दता जे सिद्धे हथी मेरे चोर ना देऊंगे ता मैं जुतियां ना लेलवांगा पाई साहिब जी ने अगों उत्तर दता जो संता नू जुतियां दासदा है ओ आप जुतियां खा के जानदा है इशारा समझ के एक सिखने उठके चोधरी नू पंच सत जुतियां माद दतियां चोधरी रोंदा तोंदा पट्टी वे फॉजदा जाफर बेक कोल जा पिटया ओ दो सो पैदलते सो असवार लेके तारा सिंग जीते चाड़ाया ए फॉज चार कड़ी दे तड़के पिंडवा आ पुझी सदार बगेल सिंग अमरत वेले बाहर में दान गया तक कोड़ेयां दे सुंबा दी अवाज कननी परी ओ समझ गया कि शाही फॉज आ गई है पिछे हटन दी था उने ओन वालयानू ललका रहा साहिब राय ने अवाज पशान के फॉजदार नू किया कि एहा बगेल सिंग मेरियां कोडियां दा चोर है फॉजदार ने बगेल सिंग ते हला काड़ता सिंग ने बच्छा संबालया ते सूर में वांग शहीद होया भुंगे विच उस वेले बाई सिंग, लखमीर सिंग कर्याडा, आली सिंग, गुर्बक्ष सिंग पडाना, पीम सिंग, बादल सिंग रतो के, मेग सिंग मदर, हाता सिंग चूंग, बलाका सिंग, साफना, जोद सिंग नारेवाल, मेह सिंग तुंग, वसावा सिंग, कोयर सिंग, समुद्ध सिंग, त चाब सिंग मुलतानी, सूरा सिंग खालडा, पंगड सिंग, रसाल सिंग पशोरी, अमर सिंग पूसा आदी सान, बनुक का दिवास उनके सारे मिदान विच आडटे, पहले हले विच ही शाही फौज दस कु आदमी मरवा के ते कुझ फटड करवा के पिछे ना सुठी, मर्न वालें विच फौज दार दा इक प्रातिक प्तिजावी सान, वाँ तो ना सके जाफर बेग ने कमबोकी माड़ी आसा लेया, ते उत्थू लोथा चुक के सिदा लहौर जकरिया खा कोल जा पटिया, सुब्यदार ने मुमन खानों फौज लेके चड़ाई करन्दा हुकम दित्ता, कोडों एक काजी ने केहा, सिंग जोंदे फड़ के लियाओ, एथे मारांगे, मुमन खान दे एक स्पाही ने केहा, काजी साहिब नू नाल ले चलो, एनी सुनके काजी डादा मारा चुप हो गया, ते मुड़ के होर कोई न बोलिया, मुमन खा, बाईसो सवार, पांज हाथी, चार रहकले, ते चारी जंबूरे लेके तारा सिंग नू फड़नवास्ते चड़ेया, लहौर दे सिखाने एक सिंग हथी एस सारी खबर तारा सिंग नू पुचा दती, ते नाल ही बेंती करकर ली, कि आप डेरा शड़ के चार दिह सारे पासे हो जाओ, पाईतारा सिंग जीने सारे नू सुनेहा सुना दिता ते नाल ही अपनी राई वे दास दिती कि जो जाना चावे उप बड़ी खुशी नाल जा साकता है, बगर मैं एथे ही मिदान विच लड़के शहीद हुआगा, देरे विचले सिंगा विच्चों त सुर्ण सिंग, आधी, होर आगे, सारे मोर्चा बंदी करके लगे शाही फौज द्यू डीकर, अजे सूर्ज नहीं सी चड़ेया, जा मोमन खा दियां फौजा पहुँच गिया, वैरी मार हेठ आये, ता सिंगा ने मोर्चयां विच्चों तीर गोडियां बरसोने शुरू का दते, दोहां पास्यां तो अंदा तुंद आगवर्न लगी, सिंगा कोडो दारू सिका मुक गया, ताउ तलवारा ते बर्चे फाड के बुंगियों बार मिकले, तक की बेग तुरानी ने तारा सिंग नू सामने वे के उसवल हाथी वदाया, बराबर दा जोड वे के सिंग ने वी उसे वल कोड़ छेड़ेया, तक की बेग ने तीर मारेया, जो तारा सिंग दे दुमाले, निहंग सिंगा दी पागदा उपरला हिस्सा फर्रा विच लगगा, अगो वार बचा के तारा सिंग ने बर्चा उलारेया, तक की बेग संजो विच मुड़ेया होया सी, सो सि ने उस दे मूँ विच बर्चा मारेया, बड़ा मारू फट खाके तक की बेग पिशा उठ नठा, मुमन खाने तक की बेग दे मूँ विचो लहू वगदा वेग के ठठे नाल पुछेया, सगों पान खा रहे हो, तक की बेग ने उसे बोली विच उत्तर दता, तारा सिंग ब तीजा मुरीद खां अगेवदया, पीम सिंग ने बर्चे नाल उस दा महावत मार दता, ते कन्नो फट के हाथी बहा लेया, नेडे ही लखमीर सिंग खला सी, ओ शाड मार के हाथी ते चाड़ गया, ते तलवार नाल मुरीद खां दा सरवाड लेया, फिर शाही फॉज दे अ नेका फट खां के ते कैया नू तलवार दी तारलंगा आके शहीद हो गय, शाही फॉज दे ते नुकू सो बंदे मरे ते कुछ फटड होए, बाई सिंग पाई तारा सिंग जी ना शहीद होए, लडाई मुक्की ता मोमन खां फते दे वाज्ये वजाउंदा होया, लहोर उनके खासा पड़क उठेया, ते हजारा सिंगा गुर्मता कर्ण वास के अमरी सर कठे आ होए, सारे अंस एंसला किता की देश विच लुट मार दोरा ते किती जावे ते खास करके शाही खजाने उत्ते हाथ मारे जावे, अड़ो अड़ जथे बना के सिंग चुफेरे इला सिंगा नू पता लगा ता ओना खुड़िया जिला लहौर कोल केर लेया, शाही राखे कुछ मारे गए ते कुछ नास गई, चार लख दे करीब खजाना सिंगा दे हाथ थाया, जिस विच्चों कोश्ता गुरु के लंगर वास ते अमरिसर पाई मनी सिंग जी कोल पुचा द ते बाकी सिंगा विच्चवांड देता गया, चब इंडे दे सिंगा ने लहौर नू जानदा खजाना लुट लेया, कसूरो लहौर नू जानदा होया खजाना दरबार सिंग, फते सिंग, खड़क सिंग आधी ने पिंड काने को लुट लेया, शाही सुदागर मुर्तजा दिल्ली नो कोड़े लई जारहा सी, जो सिखा ने जिंडियाले कोल खो लेया, शाह मुम्मद दा साला नवाब जाफर खान दस हजारी सने परवाद दिल्ली नो जारहा सी, जो बाग सिंग, बुड़ा सिंग ने गोईंदवाल दे पतन ते लुट लेया, शिरी हर गोबिंद पुरे कोल एक सुदागर दा माल सिंगा ने लुट लेया, पिछो पता लगगा कि ओ सुदागर परताब चांद स्याल कोट दा हिंदू सी, सिंगा ने उस दा माल वापस काप दता, स्तारा सु छबी ईश्वी विच अजेहिया कई वाद दाता हुया, खान बहादर जक्रिया खाने गश्टी फॉज वदा आदती, ते नाल ही हुकम जरा सक्त कादते, सो थां थां सिंगा नल फॉज दी मुठ पेड होन लगी, चविंडे विच सिंग्णिया दी गश्टी फॉज ना टकर, चविंडे दे जथेदार भादर सिंग दे पुत्तर दा व्यासी, ओ जांज च पॉज नू कंड विखा के पजना पे हा, एक अटना हाड 1726 ईश्वी नू होई, राम रंदावे ने सिंग मारे, पहाड़ा वल्लो अम्रिसर नू आउंदे होए, वीकु सिंग पिंड कणिये रंदावे यां दे आ उतरे, चौदरी रामा रंदावा फॉज चड़ा के लाया टाकरे विच कईया नू मार के वी सिंग शहीद होगे, उना दे सिर लहोर पुचा के रामे ने इनाम ले लिया खान बहादर दा इश्तिहार जक्रियां खाने सारे सुबे विच एक आम इश्तिहार जारी किता, जो किसे सिख दी दास पावे उसनू दास रुपे इनाम, जो पकड़ावे उसनू पंजी रुपे ते जो सिर पेश करे उसनू सो रुपे इनाम मिलेगा वदेरे सेवा करनवालेनू जगीर भी दिती जावेगी, इस दा नतीजा ए होया कि फौजा दे नार्ग पिंडा दे चौदरी ते वारा सिंग दी पाल विच फिरन लग पिया अग्गे अग्गे सिंग ते मगर मगर फौजा, सारा देश उजड गया, कुझ सिंगा लुट लेया ते रही दी शाही फौजा ने लोक वगार विच फड़े गए, फसल सिखा लुट लई, ते पेड बक्री जो हथ लगी ओ फौजा ने समेट लई, लोकां को सरकारी मामला तारन जोगा वी ना रहा दिल्ली दी फौज लहोर विच खराज लैन वास्ते लहोरों तिन साल दा खराज दिल्ली नहीं सी गया, बाजशा ने हैबत खांते सलाबत खानों दो हजार रुहेला फौज दे के खराज वसूल करन वास्ते पेजिया उना लहोर आ डेले लाये ते जकरिया खा कोडों करोडा रुपे खराज मंग गया, नाल अपने खर्च वास्ते पंज हजार रुज आना जकरिया खा दे खजाने विच्टा कुछ नई सी, सो उने लगके दे चौदरी फड मंगवाई जिनाने सिखानों फड़ा फड़ा के इनाम लई सन, हुन उनानों सब हिसाब देने पए सुब्बे ने बड़ी बेज ती करके चौदरियां कोडों पैसे कठे किते दास हजारता रुहेले सरदारानों वड़ी दिती, ते बाकी वी लाखदे लागपाग, साथ गड़ेयां उते लाद के तोर दिता ए रुपेया रुहेलेयां सामने गिन के नहीं लद्या सी, उनानों दस्या गया कि सारा बकाया खराज, जो कई करोड बांदा सी, दे दिता है फिर जक्रियां खा सोचन लगगा कि ए पाड़दा कि में रहा उक्षी वेले उनु चंगी सुची, सरदार सुबेग सिंग जंबर लहोर रहा कारदा सी, ते सरकारी पेंड ठेक के ते लेया कारदा सी उसनु बला के जक्वियां खाने केहा कि सिंगा नु कहो ए खजाना दिल्ली ना जावे, साधी फौज टाकरा नहीं करेगी रहेले खजाना लैके ब्यास कंडे पहुंचे ता आठ हजार सिंग अचन चेत जापए, लहोरी फौज खाल से नु वईंदे सार पाज गई, रहेले कुछ टाकरा किता पर सिंगा दितेग सामने बौता चिर खलो न सके सिंग खजाना लुट के, जंगल विच जावडे, ते रहेले सरदार रूंदे तूंदे लहोर, एक अटना, स्तारा सो, ती ईश्वीदी है दिल्ली तों फौज पंजाब आई जक्रिय खाने बाशानों लिखिया कि मैं सारा बकाया करोडा रुपे ताब दिता सी, पर सिंगा ने लुट लेया है, सो मदद वास्ते फौज पेजो गुसा खा के बाशाने नजीब खा, सफदर खा, जफर खा, आदी नूवी हजार फौज दे के पेजिया फौज दे अपड़न तो पहला ही, सिख कुछ पहाडा विच लुप गए, ते कुछ बिका निर जाबले शाही फौज ने हिंदूआ ते किर्ती सिखा उते सारा गुसा कर देया, ते उजडे होई देश नूँ होर तबाग इता शाही फौज दिल्ली नूँ वापस मुड़ी, तस्तारा सो कत्ती विच सिंग पंजाब विच फेर आप अरगट होई इस वार पहला नाडो ओव देरे करडे हथी मार ताड करन लगे इलाके दे चुगल चौधरिया नूँ चंगी तरा सोध देया, ते जो हिंदू तक केनाल मुसंमाल किते गे सी उनानू सिंग सजाया एसमें बहुत सारे नवे सिंग साज के पांथ विच राले, सिंगा ने सारे लाके विच ओतर थली मचाई की साब कोडो गिन गिन के बदले ले जकरिया खाने फिर सिंगा नू दबोंदा बड़ा यतन किता, पर सारा तान लाके वी, ओहो इस वार सफल ना होया सिंगा दि गिनती ते हौंसले दो में चिज़ा वाद गईया, कई वार ओ लहोर दे बजारा तक लुट मार कार जांदे खान बहादर दी बादशा नाल सला खान बहादर जकरिया खा जोर नाल सिंगा नू ना दबा सक्या, ता उने निती दी होर चाल चली उन्हें बादशा नू वेर्वे ना लिखिया सक्ती नाल नहीं ता नीती नाल सिंगा नू वस करना चाईदा है जे सिखन नू जगीर दे दिती जावे ता ये लुट मार करनी शड़ देनगे इस तो बिना एहे मुल्क वसन नहीं देनगे मुहमद शा बादशा मुहमद शा बड़ा कमजोर सी 7 साल नजर बंद रैन करके ओ उच्ची विद्या नहीं सी पासक्या ओ अफीन खांदा सी ते हार वेले मेला विच ही वड़िया रहिंदा सी सची गलता एह है कि ओ बादशाही दे लाइक ही नहीं सी जक्रिया खांदी चिठी पाड़ के बादशा ने अपने अमीरां तों सिंगा वारे पुछया जे हो जे हा बादशा ओ हो जे उस दे सलाकार सारें दे सला पकी होई कि पंडा कोडो सिंगा दी नकल करा के विखी जावे पंडा ने बड़ी टुकवी नकल किती जिस दा बादशा दे दलते बड़ा असर होया उसने खान बहादर नू सिंगा नू जागीर देन दी आग्या लिख पे जी पांथ नू जागीर ते नवापी स्तारा सो तेती इश्वी दी विसाखी मनोण वासते सारे सिंग अमरी सर कथे होये उस वेले पंथ विच नामवार सिंग एसन दरबारा सिंग कपूर सिंग हरी सिंग हजूरी दीप सिंग शहीद जसा सिंग रामगडिया, करम सिंग, बुड़ा सिंग शुकर चकिया, गर्जा सिंग आदी जक्रिया खान खान बहादर्दा पेज्या होया, सर्दार सबेग सिंग जंबर, अमरिसर दिवान विच हाजर होया सुब्यदार दे पेज्ये होये 5000 दमडे, उन्हें देग वास्ते पांथ दी पेटा कीते, ते बेंती कीती, लहोर सरकार पांथ ना सुला करनी चौंदी है, पांथ वास्ते एक लख साल दी जगीर ते नवापी दा खिताब पेज्या है पांथ किर्पा करके परवान करें उस वेले दिवान दत जथेदार सरदार दर्बारा सिंग सी, उन्हें सारे पांथ दी राये पुच्छी, ता बोते आने ना परवान करन दी सलाद ती, सरदार सबेग सिंग ने फेर बेंती कीती नीती इस गालदी मंग कादी है कि कार आई कोई चीज ना मोड़ी जावे, सुला वास्ते असा दरखास्त नहीं किती, सगो पंजाव सरकार ने किती है असा उस तो कुछ मंग्या नहीं, सगो उसने पांथ तो डार के पेटा पेजी है इस विच पांथ दी शान है, निरादरी नहीं, सो साब कुछ परवान कार लेना चाहिदा है सब एक सिंग्धी सला सर्व सम्तिनल मन लई गई, जागीर ता परवान हो गई, पर नवाबी ते सिरोपा, दज, चालू कोई न बढ़े जिसनू किहा जावे, ओहो ना कार दे ले उस वेले कपूर सिंग, फैजला पुरिया, संगत विच पक्खा चाल वेहा सी सारे पांथ ने एक आवाज ओदा ना पेश किता, अंत उसनू खिताब नवाबी परवान करना पेया, उस दिन तों उसनू नवाब कपूर सिंग कह के बुलाया जान लगा अम्रिसर विच अमन दा साल जागीर पाके सिंग अम्रिसर विच अमन नाल वसन लाग पए, सावदा लंगर पानी कठा हुंदा, लोडवंद दी बस्तर, शश्तर, आदी दी लोड, गुरु की गोलक विचों पूरी किती जान दी, गोलक विच तिन तरह दी आमदन ओंदी जागीर चड़ावा ते सिखां दी किर्टक माई, सदारां विच अधियां दी वंड इस तरह सी, पाई मनी सिंग जी गरंथी दरबार साहिब, दरबारा सिंग दिवान, नवाब कपूर सिंग नशान बरदार, गुर्बक्ष सिंग कोल तोपा ते जंबूरे, हरी सिंग लंग जथेदार, जस्सा सिंग आलू आलिया, कोडेयां दे दाने दा वरतावा, दिवान ते नवाब दिस लाका, हरी सिंग हजूरी, दीप सिंग शहीद, जस्सा सिंग रामगडिया, करम सिंग खत्री, बुड़ा सिंग शुकर चक्या, पुमा सिंग, गर्जा सिंग आदी, साल कु ए प्रबंद ठीक चालदा रहा, सिंगा ने मुल्क विच कोई गड़बड नहीं किती अगले साल सावन सारसचोंती इश्वी दिवान दर्बारा सिंग स्वर्गवास हो गया ता उस दी था नवाब कपूर सिंग पांथदा जथेदार बनेया इस तो पहलों सदाद दर्बारा सिंग ही सारे पांथदा जथेदार मन्या जान्दा से बुड़ा दाल ते तर्ना दाल इस वेले सिंगा दी किंती चौकी वाद गई सी सो सारे दाल दा इकको थां परबंद कार्ण विच बड़ी उखेयाई हुंदी सी इस वास्ते पांथदे मुखी मुखी सिंगा ने विचार कारके दाल दे दो हिस्से कार दते बुड़ा दाल ते तर्ना दाल तर्ना जुआन दालनू अग्गे पंजा जथेयाँ विच वांड़ जथता गया पहला जथा शहीदा इस जथे दे जथिदार बाबा दीप सिंग जी शहीद सां तीज्या इस दा जथेदार बाबा काहन सिंग तेहन सी इस जथे विच परसिद सरदार मीरी सिंग तेहन हरी सिंग टेलों ते बाग सिंग हलो वालिया कलाल सां चौथा जथा डल्ले वालिया इस दा जथेदार सरदार दसोदा सिंग गिल जाट पिंड कोट बुड़े दा सी अमल सिंग नामी सर्दार सांग इना पंजा जथेयां दे सर्दारा नो इक इक निशान ते इक इक नगारा दे के अड़ो अड़ डेरे करन दा हुकम दिता गया फिर सारे सिंगा नो कहा गया कि जिस सिंग दा जिस सर्दार ना दल मिले ओ ओदे जथे विचे जार ले इना पंजा जथेया ने राम सर, संतोक सर, बबेग सर आधी थामा ते डेरे किते पिछे अकाल बुंगे बुड़ा दल रह गया जिस दा जथेदार नवाब कपूर सिंग सी इस जथे विचे नामवर सरदार जसा सिंग अलू आलिया ते थराद सिंग सान तरना दल हांसी हिसार सिंगा दी गिंती वद जन करके जगीर दी आमदनाल खच पूरा नहीं सी हुंदा इस कारण तरना दल दे सारे जथे हांसी हिसार नू चाले पागे पिछे अमरिसर केवल बुड़ा दल ही रह गया सुब्यदर लहोर ने सिंगा दी ताकत खिलरी गई जान के स्तारा सो पैंती ईश्वी विच जगीर जब्त कर लई ते नवाब कपूर सिंग नू जथे समेच सरकारी नौकरी कारण वास्ते किया सिंगा ने ए शर्त परवान ना किती हुन बुड़ा दल दे सामने खर्च दा स्वाल आ गया हर मंदर साहिब दे चड़ावे तो ता खर्च पूरा हुंदा नहीं सी ते ना फौजी सिंग चड़ावे तो खर्च लेना ही मांदे साम सो हार के फिर उना नू अपना पहला टंग वरतना पया इना ही दिना विच सरकार दा इशारा पाके पिंडा देया चौधरियां वी सिंग अनू तांग करना अरंब का तित्ता सी सिंग वी अमरी सर उठ के पिंडा वाल होतु रे ते लगगे नंबर दारा ते चौधरियां तो मामला अउग रहों जेडा पिंड डांग दे लंगर जोगी रसत देदन दा उत्थो सिंग अमन नाल अगे लंग जान देते जो वेर दा उत्थो बाल नाल लुट लेंदे एस तरा लागपग सारे मार्जे वेचे लुट मार माच कही एस लुटमानू रोकन वास्ते ते मार्जेनू सिंगां तो साफ करन वास्ते सुबा लहौर ने दिवान लगपत राए ते अपने पती जे मुखलस खां दे मात हित दस हजारी गश्ती फौज इलाके वेच फिरन वास्ते नियत किती एफ ओजां पेंडवीच चकर लओं दियां फिर दियां जो कोई अगो जड़ावी उची साल एंदा ता उनू सिख कह के कतल कार दता जांदा तांग आरके सिंग मालवे देश जावडे अल्ला सिंग ने अमरिच्छ किया नवाब कपूर सिंग दा डेरा बरनाडे जावत्रिया जो पटेयाले राज दे बानी सर्दार आला सिंग दी उस वेले राज दा नी सी सर्दार आला सिंग ने अपने कारगुरू ग्रंच साहिब जीदा पाठ कराया इकठे होए पांथ नू लंगर शकाया ते हर एक सिंग नू खेस लोईया आधी बस्तर पेटा कीते एस शुब समें आला सिंग ने समेट परिवार नवार कपूर सिंग दे हत्थों अमरिशक या इस दिन तो सर्दार आला सिंग दा पांथ विच अग्गे नाडों वदेरे आधर होन लगा सर्दार आला सिंग तो विद्या हो के बुड़ा दाल मलेर कोटले दे लाके आउतरिया शिर्दा आलूआ तो नजरा लेंदे ते आक्यां तो लुट मार काँदे होये सिंग सरहंद दे उदाले जातम के इत्थों दे मुस्लम चौदरियां ते जिमिदारनों लुट दे होये वो सतलूज टप के दुआपा जिलंदर विच आ मार ताड करन लगे लोकाँ ते सिंगा दा एनना रोब पैगया कि अग्गों कोई उपास्रन दी दलेरी ना कर सकदा मांज राजपुत्तां दा इलाका खास तोर ते लुटे आगया एस वेले बुड़ा दाल ते तरना दाल दो में आ कठे होये पांथने गुर्मता किता की दीप माला दा मेला शिरी गोईंदवाल मनाया जावे सो गोईंदवाल दे पत्तन तो द्रियाब यास तापके पहले सराद दा मेला शिरी बाउली साहिब गोईंदवाल आ किता मालवे ते दुआब्बे विच्चों सिंगा चंगे हाथ रंग के आयसान सो गुर्दवारे दी सेवा दिल खोल के किती एथों चाल के चौथे पंजमे सरादा मेला खडूर साहिब किता एथों वेले हो के सिंग शिरी तरंतारन आ बैठे तरना दालता इथे ही रहा ते बुड़ा दाल बासर की बीड विच जा उतरे एक खबर लहोर सुबिदार खान बहादर नो पोजी ता उने साथ हजार फौज दे के दिवान लगपत राए हैबत खान, सलाबत खान, कुतुब दीन आदी जरनेला नो सिंगा उते हमला कर नवास से पेजिया उना चुप किते बैठे सिंगा उते बासर की हला बोल दिता बड़ा कमसा आंदा युद्ध होया सिंग पा में गिंती विच थोड़े सान पर बड़ी बहादरी ना लड़े कुतुब दीन, समुन्द खान दा जवाई ते सलाबत खान लड़ाई विच मारे गए दोहा जरनेला दे मरन नाल शाही फौज दे हौंसले टुट गए पर एन उस वेले समुन्द खा सज्जर शा फौज लाएके आप उच्चा हुन सिंगा ने लड़ाई विचों खिस्क जान विच ही पलाई समझी ओ लड़े लड़ाउं दे खेम करन नो निकल गई ए लड़ाई स्तारस छती ईश्वी नो होई शाही फौज वी सिंगा दे मगर होतुरी खेम करन कोल तरना दल वी बुड़ा दलना जा मिलिया हुन दोवें दल कठे होके चूनिया दे इलाके विचे जा पहुंचे अगे अगे सिक ते मगर मगर शाही फौज आ रही सी आंत हुजरा शा मुकीम कोल दोहा दला दा फे टाकरा हो पया सिखा दे दिला विच बासर की दी हाद दा बड़ा गुस्सा सी सो ओ इस बहादरी ना लड़े की शाही फौज हजारा सिपाही ते जमाल खां, तातार खां, दुनी चंद, लगपतराई दा पतिजा वर्गे जर्नैल मरवा के लहोर न सगी खाल से नू पूरी फते प्राप्त होई ते हारी होई शाही फौज दे डेरे विच्चों हजारा रुपे दा समान हाथ था इत्थो सिंगा ने फेर अमरिसर नो मू कार लिया ओ इलाके विच्चों आकिया नो सोदे होई माज्य विच्च दी आ रहे सन जा समुन्द खां लहोरो खोर सजर्शा फौज लेके आ चड़िया इस फौज दा टाक्रा करन दी था सिंग रियाड की नो निकल गए ते कला नौर, गुर्दासपूर, पठान कोट जाल उटे फिर दर्यार रावी टापके सिंगा पसरूर, सियाल कोट, वजीराबादे लाक्यां विच्च जाल उट मचाई इस गरबटों खान बहादर जक्रिया खान सुबेदार लहोर तंग आ गया उने मुला काजिया नुसाद के पुछिया कि हजारा रोज कतल होनते वी सिंग वद दे जान दे हां इस दा की कारण है अगोना जवाब दता इना दा गुरू अमरिसर दे तालाव सरोवर विच अमरित पा गया है उत्थो इशनान करके ते अब्बे हयात पी के सिंग अमर हो जान दे हां सिंगा ना अमरिसर जाना बंद का देए ताई आप ही मुक जान गे ए दलील सुनके खान बहादर ने काजी अब्दुर्रह्मान ते मुहमद बक्षनू दोहजार फोज दे के अमरिसर दे कपजा करन पेड़ दता ओना आउंद्या ही शैर ते कपजा कार लिया ते स्रोवर दे उदारे सक्त पैरा लाद दता ताँ जो कोई सिख उस विच इशनान ना का सके जा उत्थों अमरित ना पी सके इसवेले पाई मनी सिंग जी ते ओदे थोड़े जह साथी संता फकीरा तो बिना होर कोई सिंग अमरित सर नहीं सी आजा साकदा कार जी ने एक दिन आम लोकां विच खलो के किहा कि कोई सिख हुण अमरित सर विच इशनान कार जाए ता मैं उनू सिंग समझां नहीं ताए सारे गिदड़ हन जो केवल नाम नू ही सिंग शेर हां उड़दी उड़दी एक अलखासा दाल विच जापोजी सरदार सुखा सिंग तकान माडी कमबोकी ते सरदार थराज सिंग पाई मनी सिंग जीदा पती जा पंजास इखांदे जथे सने अमरित सर इशनान कार नुआस ते प्यार हो पए उना बाखी जथे नू गिलवाली दर्वाजियों बार्ख लाग दता ते आप दोमें पेस बदल के सरोवर ते जापोजे अजे अमरित वेला ही सी शाही सेना दे सिपाही आपो अपने तंबूआ विच सुते पैसन दोहां सिंगा ने इशनान की तते जकारे छड़दे कोड़यां ते स्वार होके अपने जथे विच आ रड़े जकारे सुनके मुसल्मान फौज विच हालचाल माच गई ओ सिंग आप आए कैंदे होए जिस पासे मू होया उठन से काजी अब्दुलरह्मान विकबर आ गया पर दुज्जियां तो अपना दारलुकों बगले हला शेरी देन लगा कि सिंग थोड़े ही जे तकड़े होके फार लगो सिंग जे चुप करके खिसकना चौन देता जा साकते सन पर उना एहे मता पास किता कि हुन आए हां तक हाली ना मुड़िये कुश सिंगा वाला काम करके ही चलिये उना गिलवाली दर्वाजियों बार जेकारे शड़े सुन के काजी ते उस दा पुत्तर फोज लैके उसे पासे वल वदे वो डेरें बाहर निकले ही सन जा सिंग शेरा वांग चाट कार के आपई थोड़ा जिहाद चेर चंगी लडाई होई शाही सेना विच्चों सौद लागपग से पाही फट्कड होई जा मारे गए मर्न वालेयां विच काजी अब्दुल रह्मान ते उस दा पुत्तर वी सन चानन होन तो पहला ही सिंग पाज के फिर जंगल विच जा वड़े एक खबर लहौर पुजी ता खान बहादर ने गश्ती फौज दी गिंती वदा आदती ते ओदे अफसरा नू सक्ती दे हुकम देते सिंग समा विचार के मालवे नू चले गए ते लुट मार कर दे हांसी हिसार तक जा पुजे पिछो माजे ते रियाड की विच गश्ती फौज ने सिखा दे साख सबंदी बुरी तरा लुट ले एक अटनावा स्तारा सो सैंती ईश्वी दिया हांग दिवान लगपत राय नू सुबेदार ने अमरिसर दा प्रबंध करनवास्ते पेजिया उन्हें अमरित स्रोवर विच मिट्टी सुटा के बौस सारा पूर दित्ता ते उत्थों दा असर काजी अब्दूर जाक नू थापया एनिया गडबडा विच वी पाई मनी सिंग जी अमरिसर विच ही टिके रहे और निर्मले संतांदे पेश विच रहें दे सांग असल विच निर्मले संतांदी पर नाली ते शिरीगुरु गरंस साही जी दे टकसाली अर्थ चले ही पाई मनी सिंग जीतों सांग पाई साहिब सारे कपडे, कशेरा, चोगा ते दस्तार सफैद पेनिया कादे सन उना दी सफैद ते सिदी दस्तार तो मुसल्मानानू काफी पुलेखा लगदा सी क्योंकि फॉजी सिंग नोकदार नीली दस्तार पेनिया कादे सन पाई साहिभ जी कोल हर वेले 15 वी हिंदू सिक सांत ते मुसल्मान फकीर टेके रहेंदे सां आप हर वेले शिरी गृुआ ग्रहं साहिभ जी दे अर्थ संधानु समझोंदे रहेंदे सां गुरू का लंगर हर वेले हल प्राणी मातर वास ते वर्त दा रहेंदा सी इना कारना करके हाकम पाई साहिब नू साब्दा सांजा फकीर समझ दे कुछ नई सन केंदे सिके तेहास दे पर सिद लिखारी पांथ परकाश ते तवारीख गुरु खालसा दे करता ग्यानी ग्यान सिंग जी पाई मनी सिंग दे पडोतरे सन ग्यानी जी पाई साहिब जी दी साखी पांत परकाश विच बड़े विस्थार ना लिख दे हां गुरु तेक भादर जी पिंड अकोई उत्रे होय सन जाँ पिंड कमबोवाल शह सुनाम दे कोल दा सिख पाई कल्ला अपने पुत्रा मनिया ते गनाहिया सने गुरु जी नू मत्था टेकन आया दशमेश जी पटने साहिब तो अनांदपुर आये ता पाई कल्ला अपने पुत्र मनिय नू गुरु साहिब पास सौंपाई मनिये दी उमर उस वेले सत को साल दी सी पाव दशमेश जीतों दो साल वड़ी पाई मनिया हजूर दा बाल सखाई सी जद गुरु जी ने खाल से दिरचना किती पाई मनिया वी अमरेश शाक के मनी सिंग बाण गया जद अनांदपूर साहिब चड़िया पाई मनी सिंग जी गुरु के मैला नाल दिल्ली चले गया मुक्त सर युद पिछो माता साहिब देवा नाल पाई मनी सिंग जी गुरु महराज नू दंद में साहिब आ मिले हजूर नदेड नू गये ता मनी सिंग वी नाल गया महराज दे जोती जोत समाउन तों कुछ दिन पहला मनी सिंग माता साहिब देवा नाल दिल्ली आ गया 1721 इश्वी मिच माता सुंद्री जी ने मनी सिंग नु अमरी सर हर मंदर साहिब दा ग्रंथी नियत कारके तत खाल से ते बंदईयां दा चगड़ा ने बेड़न वास्ते पेजिया उस समेतों शहिदी तक आप हर मंदर साहिब दे ग्रंथी रहे शिरी गुरु ग्रंथ साहिब जी दे अर्था दी मर्यादा आप तों चल ली है इक वर आप जिदर प्रार नगाया सिंग सनी प्रवार अमरी सर आया उस दे सत्तां पुत्रां अगड सिंग, थराज सिंग, दरगाहा सिंग, रुगा सिंग, बक्त सिंग, सुजान सिंग ने मनी सिंग जी पासों अमरी शक्या पहले तिन्ने तक पाई साहिब जीदे कोल अम्रिसर ही रहे ते बाकी चारे अपने पितानाल वापस पेंड चले गए पिछोत राज सिंग नवाब कपूर सिंग जथे विचराल गया ते दरगाहा सिंग आंत समे तक पाई मनी सिंग जीदी सेवा विच रहा दिवान लगपत्राय ते काजी अब्दुलर्जाक दे करडे प्रबंद दे कारण सिंग दा अम्रिसर आउना जाना असलो बंद हो गया सि पाई मनी सिंग जी आत्मान वे दुख असै हो रहा सि उना दी दिली रीज सि के किसे बहाने अम्रिसर विच पांथ दाई कट किता जाए इस कारजवास ते उना अम्रिसर दे हाकम काजी अब्दुलर्जाक नाल मिलाब किता फैंसला ए होया कि पाई मनी सिंग जी दीप माला दा मेला करन बदले पांज हजार उपए ठेके वज़ों सरकार नू दे दें ते दो हजार वड़ी वज़ों का जी अब्दुलर्जाक नू दास दिन मेला हुना नियत होया ए भी फैंसला होया कि सिंगा दे अम्रिसर आउनु ते सरकार वलों कोई रुकावट नहीं होईगी पाई साहित दा ख्याल सी के बेंत संगता कठियां हून गियां ते लोड अनुसार चड़ावा आ जावेगा सो सात हजार हाकमा नू दे के बचे चड़ावे नाल अम्रिसर साहित जी सेवा किती जावेगी उना दूर नेड़े संगतां ते जथे आनु चिठियां पेई जतियां उद्दर उथे वसन वाले संतां ते होर शर दालुआने सरोवर विच मिट्टी काड़ के खूजो के पानी पाद दता मेले दी तियारी बड़े उच्छा ना होन लगी लखोर दी हाकमा दी नियत बजल गई उना नू ए बुरी सुजी की मेले उटे सारे सिंग सरदार कठे होन गे क्यों ना उना सारे नू एथों फाड के दिली पे इदता जावे सो उना मेले दा प्रबंद करन दे भाने लोड तो किते वद फौज अमरी सर पे एजित दी फौज दी बौग इंती ते नवे आय अफसरा दे रंग टांग तो पाई साहिब जी असली गाल सामझ गे उना साब जथियां ते इलाक्यां विच वेरवे लिखके मोडवियां चिठियां लिख पे जियां कि संगता ना आउन सो ना संगता आईयां ते ना मेला लगा केवल थोड़े जहे उदासी निर्मले सांत ते मुसलमान सूफी फकीर ही कठे हुए दीप माला दे दिन गुजर गए ता हाकमा ने पाई साहिब जी तो ठेके दर रुपेया मंगया पाई साहिब जी ने खरी खरी कैस सुनाई कि तुसा आप ही बे लोड़ी फोज पेज के मेला लगनों हटा दिता है इस वास से चड़ावा ही नहीं आया तासीर ठेका कितों तारिये आंत लहोर सरकार दे हुकम नाव दिवान लत्पत राय ने पाई मनी सिंग जी नू अम्रिसर्टो कैड कार के लहोर सुबेदार दे पेश किता एक अटना स्तारा सो ठती ईश्वीदी है पाई मनी सिंग जी सुबेदार खान भादर दे पेश किते गए पाई साहिब जी ने ठेक किरी रकम तारंतो अस मर्था प्रगट किती ते मेला ना लगन्दा दूशन सरकार दे सिरही थपया ता नवाब ने हुकम दिता कि जा मुसल्मान होना परवान करो जा कतल होनली त्यार होगो पाई साहिब ने उत्तर दिता खान भादर अग्गे कदे किसे सिख ने तरम त्याग गया है ता मेरे उत्तेवी एस वाल कार लेंदे सिख तरम त्यागन नालो जान देना चंगा समझदा है खाल सा हाजर है कोल बैठे काजी तो पुछे आ गया ता उसने पाई मनी सिंग जी दे बंद बंद कटन दा फत्वा दता लहोर दे सिखा नू पता लगा ता उना ठेका तार्न वास्ते रकम कठी किती उना पाई साहिब जी नू पुछे आता उना एस तरह जान बचाउन तो इनकार का तिता आंतन खास चौक विच एक हुन्नी नाटक खेड़िया गया जलाद तलवार दा वार गुट उत्ते करन लगा ता पाई साहिब ने उसनू इस काली तो वर्जिया ते किहा अपने मालक दा हुकम पूरा कार तेनू बंद बंद कटन दी आगया है तू वेखदा नहीं कि गुट तो अगे एक उंगल दे तेन तेन जोड हां सो तू हर एक जोड वखवख करना है अनोखी शहीदी सी जलाद सरीर दा बंद बंद काट रहा सी ते तर्मी सांत शांती ना समादी लाई बैठा सी एक आरा देख के लहोर दा हर दर्दी दिल कुरला उठया आखरी वार तो अनुते होया ते सिर ताड तो वखरा हो गया लहोरी सिखावलो पाई साहेजी दे टुकडे हो चुके श्रीर दा संसकार किले दे चारदे दर्वाजियों बाहर किता गया जित्ते अज तक समाद बनी होई है आप जी दी शहीदी स्तारा सो ठती इश्रीनों होई एस शहीदी ने सिंगा दे दिला अंदर दबी होई अगपड का आदती हार एक सिख दे दल विच पाई साहे वास्ते अथा प्यारते शग्दा सी बांद बांद कटन दी सगा अब्दुल रजाक दी निगरानी विच पुक्ताई गई सी नाडे ओ पाई साहे जिदी गिरफतारी वेले लगपत दे नाल सी सो पिछो समाँ पाके सिंगा ने काजी दे जदी पंड अली गड जिला गुजरावाडा नू उजारके उसदा ना अकाल गड रखेया ते सदार अगड सिंग ने काजी नू कतल किता जिस काजी ने फत्वा दिता सी उसनू थराज सिंग ने ओदेक कार लहौर जाके कतल किता सुमेद खां पिंड मानक को और डेरा लाई बेठा सी उगश्टी फॉई दाफसर सी नवाब कपूर सिंग ने उस उत्ते हमला किता लडाई विच समुन्द खां फड़ेया गया सिंगा ने उनू कोड़ेया मगर कसीट के मार दता ए साल सिंगा दी कतलामदा सी पाई मनी सिंग दे नाल फड़े होय सिख सम्त चरखीते चड़ा के मारे गए एथे ही बास नहीं इलाके विचों पाल पाल के अमनाल करीब एठे सिख फाड़ के लहौर लयान दे गए ते इसलाम ना तारण करन उत्ते अनेका तसीह दे के कतल किते गए एना शहीदी कारनाम्या ने सिंगा नू पूरी तरा प्रका आगता पाई मनी सिंग जी दी शहीदी तो पहला बसंत पंचमी वाले दिन हकीकत रायनू लहौर विच शहीद किता गया सी सिख इतिहास उत्तेजदा चंगा असर पया दलेर सुबा वाले हिंदू गब्रुआ अंदर बदले दी आग पड़ कुठी ओहो का रातो निकले सिखा दे जथेया विच जार ले ते अमरिच छाक के सिंगर साज गई इक जुरूरी फुटनोट हकीकत राय सियाल कोट दे रैन वाले पाई पाग मल पुरी ते गोरां दा इको इक पुतर सी ओह छोटी उम्रे ही वडाले विच सदार किशन सिंग दी लड़की दुर्गी नाल व्याया गया सी किशन सिंग मल सिंग ते दाल सिंग तिन प्रासन हकीकत राय दे नान के विसिख सन इस वास्ते ओदे दिल उते सिख गुरुआ दी शहीदियां दा चंगा असर सी ओ मसीत विच पढ़दा सी मुसल्मान मुंडिया ने देवी नू गाल दिती ता हकीकत ने अगो बिबी फात्मा नू उमे किहा एस गुनाव विच ओ फड़या होया लहोर खान बहादर दी कचैरी विच पेश होया एथे मौत जा इसलाम दा फत्वा देता गया आंत उस तर मी बच्चे ने तरम ते आगण जी था मौत परवान किती ते बसंत पच्च मी 1725 ईश्वी पंगू पन्ना 277 वाले दिन शहीद किता गया पिच्छों सिंगा ने एस जुलम दा पूरा बदला लेया सियाल को टुते हमला करके लुट लेया जालम खां काजी फत्वा देन वाला मौलवी शहर दा हाकम अमीर बेग ते होर चुनवे मुसलमान मारे सदार किशन सिंग दाल सिंग ने हकीकत राय दे कातलां दे सिर उस दी माता गोरां दे सामने जा रखे पांथ परकाश पन्ना 622 कई चरक कई फासी मरे कई तोपन कई छूरी कटारे कई अन के सिर मुंगली कुटे कई डोबे कई कसी इट सो सुटे दब्बे टंगे बंदुकन दै मार कौन गने जो मारे हजार पांथ पांथ कई पकड बहाए साथ तेगन के सीस उडाए किसे हत किसे टंग कटवाए अक कड किसे खल कडवाए केसन वाले जो नर होई बाल बिरद लब छड़े न कोई सिंग पढ़ कुटे असी उपर लिखाए हां कि पाई मनी सिंग जी दी शहीदीने सिंगान उपर का आदता सी उन्हा इलाके विच था था लुट मार मचा दती कईया पिंडा दे चौदरी माद देते ते कईया दे पिंडल उट ले पाई साहिब जी दे कातल काजी ते मुफ्ती नो मार के सिखांदा सारा गुसा ठंडा नई सी हो गया उन नवाब खान बहादर नो कतल करन दिया सोच्चां विच सान पर ओखी गल एसी की खान बहादर के लियों बार नई सी निकल दा एक दिन दो हजार सिंग तुर्की पेस करके हरिया चंडा लेके तकसाली दरवाजियों शेर दे अंदर आवडे उना दी चाल एसी के जद खान बहादर जुमेदी नमाज पढ़न शाही मसीथ विच आवेता हला करके कतल कार देऊ पर उस दिन सुब्यदार नमाज पढ़न किल्यों बाहर ना आया सो सिंगा ने दिल दी इच्छा पूरी ना होई अंत सिंग शहर दा टक साली दे मोची दरवाजे दा अंदर ला हिसा लुट के बाहर नकल गए एस कटना ने खान भादर नू सुचेट का दता उनू गुसे विच अगला गुठी उने गश्टी फोज दे अफसरा ते इलाके दे चौदरे नू साध के बड़ा तंकाया कि जिस दे इलाके विच हुन कोई सिंग नजर आ गया उनू उहो सजा दित्ती जावेगी जो सिंगा नू दित्ती जादी है एस सक्त हुकम ने पत्ता पत्ता सिंगा दा वैरी बना आदता एथो तक कि लहोर सरकार दे लाके विच सिंगा दा रेना उखा हुगया उन आसके मालवे विच जावडे ते कुज ता जैपुर जोदपुर बिकानेर आदी रियास्ता विच जापुजे एस समय सर्दार आला सिंग पत्यारा दे पुत्रा ने सर्दार अगर सिंग पासं आमरी शक्या इस वेले माजे विच वेखन नूवी सिख नजर नहीं सी होंदा जे कुई टावा टावा किते रह वी गया सी ता उलुक छिप के दिन टपौंदा सी किते किसे दा शाही बंदिया नल टाकरा हो पैंदाता उमेदान विच मर्दा वांग लाड़ मर्दा जलंदर दे नाजम कुटुब दीन ने कतार पुरते हमला किता उत्थों दा पुजारी सोड़ी वड़ पाग सिंग पहाड़ा नू नास गया कुटब दीन ने गुर्दवारा थम साहिप सार देता ते गुर्दवारे दे वेड़े विच गाहा हलाल किती उन्हे सारे पेंडल उट लाया उत्थों दिया कई हिंदू देविया फाड़ के नाजम जलंदर लाग गया समा पाके इस दा बदला सरदार बाल सिंग ने लेया पेंड़ टेलवा कोड कुटब दिन शिकार खेड़ दा कापू आ गया सिंगा ने हला करके नाजम नू फाड़ लेया ते जयों दा अग विच सार दता लाग दे हत सिंगा ने जलंदर उते तावा बोल के शहर दा बहुत सारा हिसा लुट लेया मुसल्माना दी कैद विचों हिंदू देविया शुडा के करो कर पुचाईया पिंड पडाने दा एक जाट सरदार बोता सिंग ते को दा साथी मजबी सरदार गर्जा सिंग दो में लुक छिपके रेंडे सान ओर आत बराते अमरी सर ते तरंतारन इशनान कार जाया कार दे इक दिन ओ तरन तारन इश्नान कारके दिने नेडे दे जंगलां विच लुके बढ़े सान जा उना दे कन्ना विच लंगे जान दे रईया दियां गलना पईयां इकने वेक के आख्या कि दो सिंग लुके बढ़े हान दुजे ने उत्तर दिता सेंग वी कादलू के हान ए कोई गिदड़ होने ने ए बोली सिंगा नू खा गई उना दोहां गुर्मता किता के कोई सिंगा वाला कार नामा कार के शहीद होई है ओ नूर दिन दी सरां को लहोर वाली सडकुते खलो गई ते लंगन वालेयां तो अन्ना गड़ा ते पैसा खोता जगात उगरोन लगे लंगन वाले जगात दिन दे ते राहे पैजान दे पर अगों उपासर दा कोई ना दो तिन दिन लंग गए ता उना बोता सिंग ने लहोर दे सुबिदार खान बहादर नू चिठी लखी मैं हां सिंग बोता हत विच सोटा मोटा लवा जगात खलोता अन्ना गड़ा पैसा खोता तू है नालाइक खोता तेथों राज नहीं होता तू जाएगा दरगा रोता तू आखी पाबी खानों नू तेरा देवर हैगा सिंग बोता लहोर जान दे सुदागरा दे हत ए चिठी लहोर नवाब को पुचा दिती गई चिठी पड़ी तक हान बहादर नू अग लग उठी उन्हें फोजदार जलाल दीन नू सो सवार दे के बोता सिंग नू फढ़ नू आसते पेजिया नाल ही फोजदार नू हदायत किती के बोत बोता सिंगा टाक्रेदा कोई लाब नहीं होवेगा सो नाल तुसी कदों तक निब सकोगे मेरे आखे लगो ता हथे आस उटके इन मान लओ मैं नवाब लहोर पासों तुहानू माफी लादे आंगा सदार बोता सिंग ने अगोदले राणा उत्तर दता असी मर्दा वांग लाड़के मर्न वास्ते परगट होए हां माफी मांग के गिदिया वांग जियोन वास्ते नहीं जेतु सिंगा दी भादरी वेखनी चौदा है तस आड़े दोहान दे टाकरे उत्ते अपने चार सिपाही मदान विच कड़ इस उनके फौजदार ने अपने चार चौणवे सिपाई मिदान विच कड़े दोही पासी तलवारा ते टाला लेके सूर में मिदान विच आ गए पर तन खाद बंदिया ने सिरलाथ सूर में दाटाकरा की करना सी सिंगा ने वेंदिया वेंदिया चारे मुसल्मान सिपाही टेरी कर दते फिर होर पांज आए उना दावी पहले वाला ही हाल होया अंत फौजदार ने सारी फौज नो कठा हमला करन्दा हुकम दता फिर वी सिंग कबराई नहीं ओ दोवें सूर में अंतन स्वास तक टाकरा कारदे होय शहीद होय दुज़पास से जलाल दीन देती को सिपाही फटटड़ जा कतल हो गए एस कटना ने सारे इलाके विच तर थली मचा दती गुरु महराज दे पांथनू जागर रखन वास्ते सिंगा ने अजेहे अनिक का कारणा में किते असल गल ए है कि ओ जियोंदे ही केवल मर्दा वांग मर्न वास्ते सन मौत दा पै उना दे नेडे कदे नहीं सी लगया अमरे छाक के सिंग साइदा ही उहा सी जिड़ा तरम दी खातर मर्ना पर वानकार लेंदा सी सिंग सजन वाला ही नहीं ओदे कारदे अते सबंदी वी एहो समझ लेंदे सन कि ए पांथ दी खातर मर्न वास्ते ही सिंग सजिया है जो इक इस्तरी दुजी नु पुछ दी कि तेरे किन्ने पुतर हान तव गो केंदी कि हैगे ता चार सन पर एक सिख बन गया है पाव सिख बनना दुनिया वल्लो मौत दी चोड़ी पैंदे ब्रापरसी तिज्जा कांड सिख इतिहा समझनवा से जरूरी है कि पाठक दिल्ली दे मुगल बादशाहां ते काबल दे हाकमा दी तारीख तो जानू होगे इना दोहां ताक्ता विचकार सिख कौम पाल्प के जुआन होई है इना दोहां दे उतार चड़ादा असर सदा सिखां दे तिहास उत्ते पैंदा रहा है जियों जियों ओ ताक्ता निर्बल हुंदियां गई यां सिख बलवान हुंदे गए जैं यूं कहो कि उना दोहां ताक्ता ना कई साल को ओल करके अंत उना नू लतार के सिख कौम अपने सिखरते पहुंची हिंदुस्तान विच मुगल राई दा बानी बाबर होया है उस दा असली नाम जहीरुदीन सी उस दी बहादरी दे कारनामया करके लोग उसनो बाबर कैन लग पई जिस दा अर्थ है शेर ओपिता वल्लों तेमूर कराणे नाल ते मावलों चंगेज खां कराणे नाल सबंद राख दा सी उस दा पिता उमर शेख मिर्जा तुर्कस्तान दी र्यास्त फर्गाना दा हाकम सी बाबर 12 साल दा सी जाद उस दा पिता मार गया उस दे नज्दीकियाने तके नलोदी रियास्त खो लई दास साल ओ था था पटकदा फिरया आंत ओहो अपनी कदे ना हारन वाली हिम्मत ते मर्दा वाली बहाद्री दा सदका पंद्रा सो चार ईश्वी विच काबल उत्ते कबजा कार बैठा उस वेले ओ बाईस साल दा सी मर्दा दे दिल विच सदा खुली दुनिया विच वसंदा चाह हुंदा है ओ अपने राजदियां हदानू कदे एक था टिकन नहीं दन दे बाबर दे दिल विच वी एहा रेज सी ओह हिंदुस्तान वर्गे खुले देश दा बाच्छा बढ़ना चौंदा सी सो पानी पत दी पहली लडाई 1526 ईश्वी विच बाबर में 12,008 दिल्ली पती इबराहिम लोदी दी इक लख फोज नू जितलेया ते आप दिली दा बाच्छा बढ़ेया ऐथों हिंद विच मुगल राईदा अरंब होया 1523 ईश्वी विच बाबर मरयाता ओदा पुत्तर नसीरुदीन हमायू तक्तते बैठा 10 साल पिछों 1544 ईश्वी विच शेर शा सूरी ने उस्तो बाच्छा ही खो लई ते उनू देश विचो काड़ दता 15 साल पिछों हमायू ने 1525 ईश्वी विच दुजी वार हिंदुस्तान नू फते किता इस वार उसनू मसा छे मैने दा राज पोगणा मिलिया 1525 ईश्वी विच हमायू मार गया ता उस दा पुत्तर जिलालु दीन अकबर तक्तते बैठा पामे शब्द अकबर दा अर्थ ही वड़ा है पर ओता हिंद दे बाजशाहां विचों अकबर आजम वड़ा अकबर अखवाया ओहो 19 साल राजकार के 1625 ईश्वी विच मरया फिर उस दा पुत्तर नूरु दीन जहांगीर बाच्छा बनया उस दे हाकम नाल ही गुरु अर्जन देव जी महराज लहौर विच शहीद किते गई संद उस दी मोत सोड़ा सुस्ताई ईश्वी विच होई फिर उस दा पुत्तर शहजादा खुरम शा जहान लकब तारन करके तक्तते बैठा उस दे एहद विच गुरु हर गोबिंद साहिव दिया शाही फोजना लडाईया होया हिंद दे तिहास विच ओ आपनिया बनाया इमारता खास करके आगरेदा ताज महल करके पसिद है ओने कत्ती साल राज किता सोड़ा सोठवंजा विच नेक पुत्तर महियु दीन और अंजेव ने प्योणु कैद कार लेया ते बाकी दे सके प्रावानु कतल कारके आलमगीद लकब नाल बादशाही संबान उस दे हुकमनाल सरमंद वर्गे फकीर ते गुरुते एक भादर जी शहीद किते गए उसने मुगल राज़ियां हद्दानु दूर दखन तक वदाया पर राज दे नश्ट हो जान दे कारण वी उस दे पैरोकार पैदा होई उसने केवल 11 महिने राज किता जा सैद प्रावा अब्दुल्ला ते हुसैन अली दी मदद नाल जहां दार शान नू कतल करके फरक्षियर बादशा बनेया जो 1719 ईश्वी तक गदी ते रहा बाबा बंदा सिंग भादर ऐसे दे एहद विच शहीद किता गया सी फरक्षियर दी सैद प्रावा नाल अजोड हो गई सैदा ने फरक्षियर नू 1719 विच गतल करके तक उते शहजादा रफियू दाजात नू बठाया तिन महिने पिच्छों उसनों मारके उस दे प्रारफियो दुला नू शा आलम पेला दा खिताब दे के तक टे बठाया तिन महिने पिच्छों ही ओ भी प्रादे मगरे तोर दिता गया उना दोहा नू सैद प्रावा ने जहर दे के मारया सी आंत स्तारा सो उन्नी इश्वी दे अखीर विच शहजादा रोशन अक्तर तक्त ते बैठा जिसनों मुहमद शारंगीला आखते सां उसने स्तारा सो उड़ ताली इश्वी तक राज किता उस दे एहद विचे सयद पर आता मारे गए पर पिच्छों नमे बने वजीरां दे हाथ विच ताकत चली गई उस दे मर्न पिच्छों उस दा इको इक पुत्तर एहमद शा बाच्छा बनेया वजीर गाजी उदीन ने स्तारा सो चुरंजा इश्वी विच एहमद शानू अन्ना करके जेल विच सुड़ दता ते जहांदार शादे पचवंजा साड़ा पुत्तर सुल्तान अजीज उदीनू तक ते बठाया जिसने अबुल अदल अजीज उदीन मुहमद आलमगीर गबतारन किता तीन वंबर स्तारा सो उनाठ हीश्वी नू उसनू कतल करके वजीर ने मुहियूल मिलत नू बादशा बनाया जो शाजहांदुजा खवाया दिल्ली विच दूसरा ताकतवर आदमी सी परदान सेना पती नजीबो दुला उन्हे अपनी मदद वास्ते अहमद चाप दाली नू बुला लेया वजीर ने अपनी मदद वास्ते मरहटे साद लए दिली ते कबजा करके मरहटा जरनेल सदा शिव राओ पाओ नू शाजहां दुजजे नू तकत उतार के मिर्जा जवान बक्त नू तकत दिता जो शाजहां तिज्जा बनेया अवद दे नव चैद विच पानी पत दी तीसरी लडाई होई जिस विद एहमद शा अवदाली जित गया दिली ते कबजा करके अवदाली ने शा आलम दुजजे नू बादश्या परवान किता उस दे मरन पिक्छों 1806 इश्वी विच अग पर दुजजा बादश्या बनेया उस दे हादर्शा दुजजा 1877 इश्वी विच तक्तते बैठा ओहो उर्दू दा परसिद शायर सी जो जफर तकल्लस राखदा सी 1877 इश्वी दे गजर विच उसनू तक्तों उतार के अंग्रेजा ने रंगून विच कैद काप दिता जित्थे ओहो 1806 बाठ इश्वी विच मर गया नादर दा हमला मुगल राज नू कमजोर कारन ते सिंगा नू बल्वान बनों दा वसीला बनेया नादर 1686 विच खुरासान अंदर एक गरीब कार विच जम्या उदो कौन जानदा सी के ए आजडी दा मुंडा एक दिन दुनिया देते हास विच चमकेगा उसने बचपन अत गरीबी विच गुजारेया ओ गबरू होया तो लुटेरिया नाड मिल गया निडर सुबा आदे कारणों अपने जथे दा अगू बन गया इरान दा बाच्छा बड़ा कमजोर सी सो अफगानना ने बल करके 1721 विच खुरासान ते 1721 विच इरान माल लेया नाडर विच कौमी अंख जागी ओ लुटेरिया दा लीडर कौमी लीडर बाणके बदेसी अफगानना दे टाक करेते आया उसने अफगानना कोडो खुरासान ते कंदार खो लेया इसने कामने हजारा देश पगता नो दे चंडे थले कठे कार दता नाडर वदेरे दलेरी नाल मिदान विच आया ते उने इरान दा चप्पा चप्पा थां अफगानना तो खाली करा लिया फिर उसने इरान दे पुराने शाही कराने विचों शाह तहमासत नो तक्त ते बठाया इस महरबानी बदले शाह तहमासत ने नादर नो अद्धा रा इरां दे लोका ने नाधर नू तक्त संबालन वास्ते की हा पर उने शार तहमासती था उस दे पुत्तर अबास नू सारा सो बत्ति विच तक्त ते बठाया अबास उस वेले के वल आठ महींने दा सी सो नाधर उसी दा मुक्तियार बणिया राजपर्बंध सारा नाधर दे हत गया चार साल पिच्छों अबास मार गया ता नांदर काल अपर लगंग्दर बाग्छ सो दीए ननिंफ्काण फान भंबत्र के इने ईविदा आना संदında को mooーー आप देंदा राज प्रबंद कार्ण वास्ते उदे कोड़ एक मेंट भी नहीं सी सो बिदा सारा प्रबंद विगड़ गया ते आमधन काट गई दिली सरकार उदे खचा वास्ते हथों को शदेन लग पई नादर वेले दिली दा बादशा मोहमद शाद अंगीला ते वजीर कम रुदीन खां सी ओदों में पुल ही गए कि साड़े राज दा अफगानिस्तान वी कोई सूबा है सो कई साल तो उना अफगानिस्तान नू मदद देनी चाड़ दती ते उत्थों दे प्रबंद वल्लों उक्का ते आन हटा लेया स्तारा सो तेती तो स्तारा सो ठती ईश्वी तक पंज साल नासर खां दियां फौज जनू तन खां ना मिली फौज दी खुराक तेहते आरविच कमी आ गई हुन तक इस किताब दे असी सत्तर पन्ने पड़ चुके हैं वाहिगुट जी का खालसा वाहिगुट जी की फत्र